नमस्कार आदाब सब्सक्राइब का दोस्तों मैं हूं डॉक्टर परमजीत आप देख रहे हैं डॉक्टर एजूकेशन तो सहत मंद ने के लिए हाट एटक करने के लिए दिल की नसे खोलने के लिए नाचरल बाइपास के लिए काँसी आप दिल की वरकाऊट क्या होती है So physically active का मतलब होता है जो आप अपने दिल के लिए सबसे अच्छा gift जो दे सकती होद को वो है physically active रहना सबसे अच्छा Regular exercise आपके risk heart attack का भी कम कर देगा और आपकी life's की span जीवन भी बढ़ा देगा So आपको गंटो गंटो जिम में रहने की जरूरत नहीं है Just अगर आप अपनी body को moving हिलाते डुलाते रहो चलते फिरते रहो यहां से वहां 30 minutes 30 minutes एक दिन में उतना भी बहुत है आपके दिल की health improve रखने के लिए अगर आपको diabetes है, heart की विमारी है तो अपने doctor से बात करें कि मैं कितना चलूं कि मुझे कोई दिक्तत ना हो Heart की विमारी वाले उतना चले जितने में उनको सांस ना फुले, दिल में छाती में दबाव ना हो Sugar वाले patients उतना चले जितना उनकी sugar level ज्यादा low ना हो दिरे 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 अपनी शमता बढ़ाते जाए अपने doctor से contact में रखे Benefit क्या होगा exercise का? Number one, आप calories burn करेंगे आपकी जो calories है extra fat, extra weight कम करेगी, overweight is a risk Obesity, मुटापा एक risk है जिससे heart attack, cholesterol और sugar जैसी विमारी होती है Number two, exercise करने से blood pressure भी कम हो जाता है अगर आपकी उमर जो भी 30 के उपर है और उसमें आप moderate aerobic exercise 30 minute या 60 minute तक करते हैं, आप हफते में 5 दिन भी करते हैं तो भी आपका जो high blood pressure की problem में blood pressure low हो जाएगा दवाई लेते हो blood pressure की वो भी slowly slowly over period of time कम हो सकती है और BP अपने आप में जो सबसे बड़ा risk factor है एक one of the biggest risk factor है जो बाकी सारे risk factor के अलावा कि जिससे कि endothelial injury होती है, खून की नसों के inner lining में जिसके विज़े से heart की बिमारिया, atherosclerosis, plaques, plaques बनते हैं, वो control है तीसरा regular exercise से नीद अच्छी आती है, stress कम होता है इससरे very good stress buster और चौथा cholesterol levels भी कम होते हैं जो भी एक अच्छा risk factor है एरिंग एक aerobic activity जो होती है उसका क्या मतलब है, aerobic activity का मतलब है वो activity जिसमें आपकी body, जो mass species है उसकी energy, जो है oxygen का इस्तमाल करते हुए use energy generate कर रही है तो जितनी भी अगर आप large muscles use करेंगे तो आपकी heart beat fast होगी यह आप पैर से दोड़ेंगे अगर हाथ वेर से बड़ी बड़ी exercise करेंगे तो आपकी aerobic exercise जो है वो एक तरीके से कहा लिए जोगिंग, थोड़ी बहुत swimming, cycling यह सब aerobic exercises में आते है तो benefit क्या होगा? इससे अगर आप आदा घंटा daily का 20-30 minute moderate बहुत heavy नहीं करनी है बहुत light भी नहीं करनी है गार्डन में नहीं घुम रहे हैं थोड़ा सतेज इतनी कर लेंगे तो आप यहने 2.5 hours a week हफते में 2.5 घंटा कर लेंगे या 10-15 minute का heavy session आप daily का कर लेंगे तो भी बहुत बढ़िया effect आएगा आपके heart पे moderate aerobic activity में dancing, hiking, bicycling और यह सारी golfing, wolfing, swimming, moving सब आजाएगा ठीक है? vigorous activity में आजाता है बहुत तेज bicycle चलाना बहुत brisk squat, लंबे धमे के लिए करना या यह सब जो जॉगिंग, jumping rope, soccer, basketball ऐसी चीज़ आजाएगा tennis, tennis कर लिए तो यहाँ अगर आप इस तरीके करते हैं तो इसको आप हफते में धाई गंटे की जगा केवल सवा गंटा इने 75 minutes करना भी बहुत है हफते में इतना ही करना है दरूरी नहीं है कि नहीं है, इसमें कई सारी चीज़ है अगर आप इसको कैसे ट्रैकर, moderate है कि आप कोई की body कैसे feel कर रही है उस हमें, during that activity तो आप समझ जाएंगे कि भी यह moderate है, mild है या vigorous है, ठीक है और इसके उपर borg rating of perceived exertion scale rank किया जाता है जिसको 6 से 20 का rank दिया है तो during exercise, you have to choose that number कि कितनी hard workout है यह अगर आप मान लिजे कोई exertion नहीं है तो 6, extremely light है, very light है तो 6, 7, 9, very light मतलब slow working, easy chores, light है तो 11, 13, somewhat hard requires effort but doesn't make you out of breath याने 13 level तक है मतलब out of breath नहीं है आप लगातार बात कर पा रहे हैं, सांस रुक नहीं रही है hard का मतलब आजाएगा जब आप out of breath हो रहे हैं जब आपको रुक के सांस लेना पड़ रहा है very hard जब आपको really push करना पड़ एक्स्ट्रीमली hard highest level of exercise और maximal exertion is 20 moderate level का मतलब है 12 से 14 के बीच्छे हैं 12 से 14 मतलब जहां पर आपका out of breath की बस limit टच हो रही है सांस फूल भी नहीं रही है और अगर आपकी breath सांस उखड रही है कि उतना की सांस लेना पड़े रुक के तो वह हुई vigorous exercise तो basic चीज हम उसको इससे भी देख सकते हैं कि अगर आप कोई भी exercise करते हुए करते हुए गाना गा पा रहे हो तो वह बहुत mild exercise है अगर आप exercise करते हुए गाना नहीं गा पा रहे है उसमें आ तो फिर that is a moderate exercise अगर आप exercise करते समय बात भी नहीं कर पा रहे then there it is a vigorous level exercise simple ठीक है तो आप उसको slow या fast करके आप moderate level पे लेके आओ exercise करो और अपने heart rate को भी track कर सकते हो heart rate को भी track कर सकते हैं कई लोग उसके बारे में बुरते हैं कि 50-80% of your maximum heart rate पे आपको रखना चाहिए target heart rate जितने पे आपको exercise करनी चाहिए और based on your age आपकी maximum heart rate क्या होगी वह calculate की जा सकती है और exercise में आप बीच में रुक रुक के अपनी पल्स भी देख सकते हैं रिस्ट पे अंगुठे के नीचे रिस्ट पे मैंने इसे वीडियो बिनाया था सब्सक्राइब क्या होती है 20 साल की उमर में target heart rate होती है 100 to 170 beats per minute तो आपको 100 से लेके 170 beats per minute के बीच में exercise करनी है और उमर के हिसाब से आप target heart rate देख लो यह आपकी target heart rates है इनके बीच में आपको exercise करनी है so to find approximate target heart rate आपको करना क्या है अगर आपको आपकी उमर के लिए चाहिए 220 minus your age 220 minus your age is your target heart rate उस target heart rate का 50% to 85% के बीच में आपने दोड़ना है that is the thing ठीक है कई कहते है 140 होनी चीए heart rate 120 ऐसा नहीं हर उमर के लिए अलग हिसाब केताब है यह हिसाब केताब है ठीक है so this is how you access your workout moderate intensity का मतलब है heart rate आपका 50 से 70% होगी और vigorous activity का मतलब है 70% to 80% of your maximum heart rate 220 minus the age वाला हिसाब केताब so when you are exercising पहले पहले slow workout पे चालो करें 50% ही फिर 60 फिर 70% फिर आप ऐसे उसके बीच में moderate intensity को touch करें यह ज्यान में रखें so key points क्या है कि दिल को सेहत मन रखने के लिए सबसे important है exercise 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 उसके बाद diet जी हां diet भी बहुत जरूरी है weight management सबसे जरूरी है blood pressure sugar risk factors management जरूरी है और पुठे से कम नहीं करने है मतलब कि cigarette BD नबाकू दारू वह सब obvious सी बात है अपने पैर पे कुलहडी मारों पिर क्या मतलब हुआ हैगी नहीं so this is important so please understand healthy lifestyle and this is one of the important points so check with your doctor if you have high blood pressure diabetes any other health बीमारी कोई और problem और उसको भी address करना जरूरी है and heart को अपने healthy रखेंए तकड़ तकड़े हो जाईए exercise करिए slowly शुरू करिए धीरे धीरे progress करिए और इस channel को like करिए subscribe करिए नहीं किया अब तक तो इस video को share कर दिए thank you so much stay connected stay healthy